चेले लेकिन आज मारूती का स्टॉक फिर से थोड़ी सी नर्मी दिखा रहा है यहाँ पर कुछ-कुछ मुनाफव असूली जोर पकड़ती हुई दिखाई दिये है डेड़ पसंट का नुकसान और नुकसान की वज़ा यह है कि यूपी में सभी हाइब्रिड गाडियों को रो रोहन से समझ लेते हैं जो यूपी का सूत्र हैं उनका है कि वो एक सर्टिन लिमिट तक ही यह exemption देना चाहते हैं और एक सर्टेन टाइम फ्रेम तक यह देना चाहते है और इसको लेकर बहुत जल्दी एक क्लैटिफिकेशन तयार हो रहा है इसमें बताते हैं कि कल एक बहुत ही महरपूर्ण बैठा कोई थी जिसमें यूपी सरकार के जो तमाम अलाधिकारी हैं वो तो थे ही साथी मारूती, टाटा मोटर्स, महिंद्रा, हॉंडा, इस तरह के जो तमाम कंपनियां उनके रिप्रेजेंटेटिटिव थी और एक पूरा दिवाइडिड हाउस था, आटो कंपनियां एक मत नहीं थी, इसमें मारूती और टाटा तो बिल्कुल एक पूरे फेवर में थी, कि एक तरह का रूल होना चाहिए, सभी गाडियों पर एक्जम्शन मिलना चाहिए, लेकिन कुछ जो ठाटा मोटर्स और बाकी कंपनियां उन प्राइस लिमिट सेट की जा सकते हैं लगभग 20 लाग तक की, लेकिन जब तक ये क्लारिफिकेशन नहीं आता है, तब तक ये पॉलिसी एज रहेगी, तब तक फायदा उठाया जा सकता है, अगले कुछ दूर में हम उमीद करते हैं कि एक लिमिट कर दी जाएगी, यूपी लाजमी भी है, I think, सब अपने हिद के बारे में सोचते हैं, but as of now, I think MNM थोरी से रेकवरी मोड में है, और मारुती को ले क्या है, मारुती एग्जेक्टली क्या कर रहा है, इसकी टेजिक्ट्री को देखना चाहेंगे, मारुती आपके स्क्रीन पे, 12,579, फिर रेडियूस ह जो डाउनसाइड को प्रोटेक्ट करने का, क्रियेट कर रहा है कोई काउंटर, वो है एक्सिस बैंक, एक बार एक्सिस बैंक लिक आईएगा, एक्सिस बैंक, एक्सिस बैंक, आपकी स्कीन पे, अल्मुस्ट दी हाई की डियक्ट्री में, इस 1322, शांदार मोवियां पर, तो बचाता हुआ, निफ्टी बैंक और एक्सिस बैंक, बचाता हुआ, निफ्टी आईटी, 38105. बता दें कि मनी कंट्रूल पर दिये गए विचार, एक्सिस के अपनी नीजी विचार होते हैं, वेबसाइड या मैनेजिमेंट इसके लिए उतरदाई नहीं है, यूजर्स को मनी कंट्रूल की सलहा है कि कोई भी इनिवेशन इंडला लेवी से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलहा लें.